मजी मेरे भाईयों और बहनों स्वागत है आपका आज हम एक कुरुंतियों 11 के 17 से 22 आयातों को देखेंगे शुरू करने से पहले मैं आपको यह यार देला दू कि एक कुरुंतियों एक सुधारात्मक पत्र है पॉल उस कुरुंतियों मंडली में व्यप्त समस्याओ को सुधारने की कोशिश कर रहा है और इसलिए इसमें से सीखना और सिखाना दोनों कठिन है अब जाये ना किसी को डाट खाना पसंद है ना कि डाट ना यह किताब पढ़ते हुए यह भी ध्यान देना जरूरी है कि यह हमारे परमिश्यों के साथ संबंध के बारे में उतनी नहीं है पर यह हम विश्वासियों के आपसी संबंध के बारे में अधिक है अगर हमने परमिष्व के प्रेम का अनुभव किया उसका अनुगरह पाया है तो उसके चलते हمाया रवया एक दुसर की तरफ कैसा हो पॉलूस ने बात की प्रेम वश अपने अधिकालों को त्यागते हैं कैसे अपनी सुतंतरता का लाब उठाते हैं सू समाचार और परमिश्वर के प्रेम को दूसरे तक कैसे लेकर जाते हैं कैसे हम उपासना के समय परमिश्वर द्वारा बनाए अधीनता के करम का सम्मान करते हैं और अब पॉलुस आता है एक और समस्या पर जिससे हम अभी जूज रहे हैं तो कुरूंतियों मंडली में क्या चल रहा तो जानते हैं एक कुरूंतियों 11-17 से 22 पढ़कर परन्तु यह आग्या देते हुए मैं तुम्हें नहीं सह रहाता इसलिए कि तुम्हारे इकट्टे होने से भलाई नहीं परन्तु हानी होती है क्योंकि पहले तो मैं यह सुनता हूँ कि जब तुम कलीसिया में इकट्टे होते हो तो तुम्हें फूट होती है और मैं इस पर कुछ कुछ विश्वास भी करता हूँ क्योंकि दल बंदी भी तुम में अवश्य होगी इसलिए कि जो लोग तुम में खरे हैं वे प्रकट हो जाए अता तुम जो एक जगा में इकट्टे होते हो तो यह प्रभू बोच खाने के लिए नहीं क्योंकि खाने के सामें एक दूसरे से पहले अपना भोज खाले लेता है इस प्रकार कोई तो भूखा रहता है, कोई मतवाला हो जाता है क्या खाने पीने के तुम्हारे घर नहीं या परमिश्वी कलीसिया को तुछ जानते हो और जिनके पास नहीं है उन्हें लज्जित करते हो मैं तुमसे क्या कहूँ, क्या इस बात में तुम्हारी प्रशंसा करूँ नहीं, मैं प्रशंसा नहीं करता जो कुछ भी मंडली में चल रहा था पॉलुस उस बात को लेका प्रशंसा नहीं कर सकता जब विश्वासी एक साथ इकठे होते हैं तो उसमें भलाई होती है हम विश्वासी इसलिए इकठे होते हैं जिसलिए एक साथ मिलकर हम प्रभु की अराधना करें एक दूसरे की सेवा करें, एक दूसरे का निर्मान करें, एक दूसरे को प्रसाहित करें एक दूसरे को एहसास दिलाए कि हम एक ही देह का अंग हैं हम एक ही परिवार के सदस्तिया हैं चाहे हम में भिन्जता हो पर कुरंतियों मंडली के लिए पॉल उस कहता है 17 आयात में कि उनके एकटे होने से भलाई नहीं पर हानी होती है क्यों? 18 आयात में यह सुनता हूँ कि जब तुम कलीसया में खटे होते हो तो तुम में फूट होती है उनमें दलबंदी होती है उनमें विभाजन था पर यहाँ दलबंदी है कारण आपसी मदभेद नहीं था पर वे लोग अब भी आपस में सामाजिक तौर में बटे हुए थे इन आयातों का थोड़ा सा परिपिक्ष में आपको बता दू पहला कुरूंतियों मंडली में दो सामाजिक तपके के लोग थे अधिकतर गरीब दास थे और कुछ थे जो संबराहन थे उन दिले मिडल क्लास नहीं हुआ करती थी या तो कुछ अमीर थे या कुछ गरीब उस समय प्रभू भोज आज के प्रभू भोज से काफी अलग हुआ करता था उस समय प्रभू भोज से पहले एक बड़ा भोज होता था जिसे अगापे भोज या प्रीती भोज कह सकते हैं हर सब्ता यह होता था जब विश्वासी उपासना के लिए एकटे होते थे और क्योंकि उस समय कलीसिया की बिल्डिंग तो होती नहीं थी तो वे लोग किसी ना किसी के घर पे ही मिला करते थे और सब कोई कुछ ना कुछ लेकर आते खाने के लिए भोज के लिए जैसे कोई रोटी ले आया, कोई मास ले आया, कोई सबजी ले आया, कोई दाल ले आया, कोई दाखरस ले आया और फिर वे लोग सब उसे मिलकर खाते पीते और अंत में थोड़ी सी रोटी और थोड़ा सा दाखरस से वोग प्रभू भोज लेते इसके पीछे आत्मिक सिधान किये है था कि जब हम एक साथ रोटी तोड़ते हैं एक साथ खाते हैं तो हम एक हो जाते हैं यही कारण है एक यहूदी अन्य जाती के साथ कभी भी खाना नहीं खाया करता था क्योंकि ऐसा करने से वेह दोनों उसके साथ वे एक हो जाता अन्य जाती के साथ पर येश्यू मसी में न तो कोई यहूदी है न कोई अन्यजाती न कोई स््री ना कोई पुरुष ना कोई दास ना कोई सवाधीन ना कोई अमीर ना कोई गरीब हम सब एक हैं और इसलिए उस समय प्रभ भोज एक पूरे भोज का हिस्सा हुआ करता था और आप समझी सकते हैं कि यह किसी सब्रहांद विश्वासे घर में हुआ करता होगा क्योंकि दासों के तो ऐसे घर होते नहीं थे जहाँ पे लोग गठा हो सके और अधिकतर भोजन भी जो था वो लोग सम्ब्रहांद अमीर लोग ही लाते होंगे पर पौड़ू सो ख़बर मिलती है कि कुछ लोग शायद भोजन पर इस प्रकार तूट पड़ते हैं कि वे लोग ही सारा का सारा भोजन खा जाते हैं यहां तक ही अधिक दाकरस पिने से मतवाले हो जाते हैं अब मैं आपको दाकरस उसनले में सिर्फ अंगुर का रस्म होता था वाइन जिसको बोलते हैं अंगरेजी में वहता था जो आपका फर्मेंटेड होता है जिसमें अल्कॉहल होता है वही कुछ लोगों के लिए कुछ बसता ही नहीं था कुछ लोगों तो खात पी के मतलबाले हो गए एकदम कुछ लोगों के बचा ही नहीं अब आपको अनुमान लगाने में कट्खिना ही नहीं होगी कि जिन लोगों के लिए कुछ बसता नहीं होगा वे लोग गरीब दास तपके के विश्वासी होंगे और यह 22 आयात में सपष्ट होता है पॉलिस पूछता है या खाने पीने के लिए तुम्हारे घर नहीं है या परमेश्वे कलीसिया को तुछ जानते हो और जिनके पास नहीं है उन्हें लग्जित करते हो संब्रहंत विश्वासियों का अपना ही दल बना लिया होगा और वे लोग उसमें गरीबों को घुसने नहीं देते होंगे हम लोग प्रिविलेज्ड है हमें आप विश्वेशा दिकार है और आज भी कलीसिया में ऐसा होता हुआ दिखता है मैं समझ सकता हूँ कि जो लोग एक में एक नहीं होते एक ही समाजी तपके के होते है उनकी पसंद, पहनावा, शौक, सब कुछ एक होता है वो उनकी दोस्ती अधिक जल्दी हो जाती है पर दल बना लेना ग्रुप और फिर उस दल को एक अभेद खिला बना लेना जिसमें कोई और प्रवेश करनी सकता कोई गुस नहीं सकता जो उनसे अलग है यह संसार में आम सी बात है पर यह मसीही आचलन नहीं है मसीह में सब एक है और हम से वे एक दे का सदस्तिया है अब कुरुंतियों मंडली में ऐसा नहीं था और इस बात ही खबर पॉलूस को लगती है और वे कहता है कि इस पर मैं कुछ विशुवास भी करता हूँ और उन्रिस आयात में वे कहता है कि यह थोड़ा सा भ्रहम में डाल सकता है वे कहता है क्योंकि दलबंदी भी तुम में अवश्य होगी इसलिए कि जो लोग तुम में खरे हैं वे प्रकट हो जाए इस आयात को दूसरा अनुवात common language में इस प्रकार से है आप लोगों में फूट होना एक प्रकार से अनिवारिय है जिससे यह स्पष्ट हो जाए कि आप में कौन लोग खरे हैं पॉलस यहां इस प्रकार की फूट को अनिवारिय बता रहा है वे ऐसा नहीं कहता कि यह फूट अच्छी है पर वे कहता है अनिवारिय है अवश्य है क्यों कि इस प्रकार की विभाजन यह प्रकट करता है कि कौन सच्चा खरा विश्वासी है और कौन नहीं देखिए दल बंदी होने की पीछे का कारण क्या होता है स्वार्थ और घमंड जो लोग अपना दल बनाते हैं वे लोग किसी भी कारण से यह सोचते हैं कि हम दूसरों से बहतर हैं हमारे पास विश्व अधिकार होने चाहिए दूसरा जो उनसे भिन है उन अधिकारों का योग्यन नहीं है हमें बैठने के लिए बहतर स्थान चाहिए हमें पहले भोजन परोसा जाए हमें अधिक सम्मान मिले क्योंकि हमें लगता है हम दूसरों से अलग और बहतर है जबकि हमारा मसी में विश्वास हमें यह सिखाता है कि हम दूसरों को अपने से बहतर समझे दूसरों के हित को पहला स्थान दे खास तोर से उन लोगों को जो शाय से हमारे जितने भाग्यशाली नहीं है आप पुरी बाइबल उठाकर देख लीजिए परमेश्व गरीबों को सताय हुए कुछले हुए लोगों के साथ हमेशा है और अगर हम मसी विश्वासी हैं उसी परमेश्वर की आत्मा हम में है तो हमारी प्रात्रमिक्ता भी वे लोगी होने चाहिए जिनके पास कुछ नहीं है पर अफसोस हम आज भी उन्हें लगजित करते हैं हमारे देश में और बहार भी विश्वासी उने खुद को जात पात के नाम पर सामाजिक हैसित के अनुसार रंग के अनुसार बाट रखा है एक रिपोर्ट बताती है कि भारत में 74% विश्वासी खुद को नीची जाती का मानते हैं जाती? मसी विश्वासियों में जाती कहां से आ गई? जाती प्रता से परिशान कई दलिक्त समानता की चाहत में तो मसी ही बने थे परमतु उची जाती से आये विश्वासियों ने इनसे मद भेत जारी रखा अब जानते हैं तो मिलागों में ऐसे चर्च है जा दलिक्त विश्वासियों को ऊपर बेंच या कुर्सी पर बैठने नहीं लिया जाता उनको अनुमती नहीं है एक ही कलीसिया में उन्हें जमीन पर बैठना पड़ता है कुर्सिया उची जातीयों के विश्वासियों के लिए आरुष्चित है खेत की बात है उन्हें कलीसिया के कई काली क्रोमों में अलग रखा जाता है उन्हें नित्रित्व का मौका नहीं दिया जाता शादी करते समय भी विश्वाशी एक दूसरे की जाती देखते हैं यह अफ़सोस जनुनक है पर सच्चा है यह दिखाता है कि कौन सच्चा विश्वासी है जब हम प्रभु भोज लेते हैं तो हम इस आप्मिक सच्चाय की अभिश्वाषति करते हैं कि हम मसी के साथ एक हुए हैं और उसके देह का हिस्जा हैं और इसलिए हम सब एक हैं कोई छोटा या बड़ा नहीं अमीर या गरीब नहीं पर उन्तो इस तरह का विभाजन आज तक हम कलीसिया से हटा नहीं पाए हैं और हम जब इस रवजी के साथ प्रभु भोज लेते हैं त के बिलकुल विरुद हैं पौल उसने 22 आयात में कहा कि क्या तुम परमिश्व कलीसिया को तुछ्छ जानते हो क्या है परमिश्व कलीसिया जह हम परमिश्र के लोग हैं जहां बहारी कारको और मानव निरमित भे दो के आधारपा अलगाग ना हो जहां इस बात की समझ हो कि हम सब की पहचान यह है कि परमिश्वर ने हम सब को अपने सुरूप में बनाया है और येश्व सब के लिए एक समान मरा पर जब हमारे आचर में यह समझ प्रकट नहीं होती पर हमारा घमन और स्वात प्रकट होता है तो इसका अर्थ यही है कि हम परमिश्वर कलीसिया को तुछ जान रहे है उसके बलिदान को तुछ जान रहे है जो हम सब को एक करता है और इसके बारे में पॉलिस आगे के आयातों में बात करने वाला है मैं आपको चनौती देता हूँ अपने मन को जाचिए आपके घर में जो काम करने वाला आता है या आती है आपका रविया उसके प्रती क्या है अगर कोई आप सामाजिक तोर से मेरे बराबर नहीं है तो उसके बारे में आपकी क्या सोच है आपको क्या लगता है कि यह है उसके कर्मों का फल है और क्योंकि आप उससे भेतर हो और आपका अधिकार है उसका शोशन करने का या फिर आप उसपर दया और करूना रखते हो सोचिए कल पना कीजिए अगर आप एक इसी भोज में जाते हैं और आपके पास में गरीब भिकारी गंदे मेले कुछर कपरों में हुआ के बैठ जाता है आप उक ऐसा लगता है क्या आप अपनी नाक बहुत सी कोड़ेंगे क्या आप उसको स्रिकारेंगे नहीं आप उसको इग्नोर करेंगे उसको आप यह उसको समान देंगे जो किसी और को देते मैं जानता हूँ कि यह सवाल चुबने वाले हैं पर यह हमाले रिदे की स्थिती को उजागर करते हैं प्रातना कीजिए कि पवित्र आत्मा आपको बदले आप और मैं हर मनुष्यों को परमिश्व की नजरों से देखने पाएं न कि मनुष्य के बनाएं बहारी मापदंडों से जो हम में भेद करता है हम हर मनुष्य की सेवा करें उसे मसीख के प्रेम से गले लगाएं अपनाएं यह अनुग्रह परमिश्वर हमें दे, तब ही हम सच्ची कलीसिया बन पाएंगे, इस संसार में नमक जोती बन प्रभाव डाल पाएंगे कर हम प्रभू भोज के बारे में और उसके महत्व को और गहराई से समझेंगे करुंतियों 11-23 में कलते के लिए अनुमती दीजिए परमिश्वर का प्रेम येश्व मसी का अनुगरह पवित रात्मा की संगती में बने रहें आमें